अंतराश्टी बजार से संकेत लेते हुए आज भारती बजार की एक पॉजिटिव शुरुआत हुई 11,000 के आसपास निफ्टी ने अपने दिन की शुरुआत की और पूरा सतर एक वोलाटाइल सेशन के तरह ट्रेड होता हुआ नजर आया आई देखते हैं वो सारे स्टॉक जिसमें थोड़ी सी पढ़त थी 4-5% की जो उच्छाल देखने को मिली है वो स्टॉक थे यूपील, बजाज फिनांस और जील वहीं स्टॉक जिसमें थोड़ी से कमजोरी देखने को मिली है जिसमें 5% से अधिक गिरावट दर्ज हुई वो स्टॉक थे संफामा, विप्रो और इंडियाबूस हाउसिंग फिनांस अई नजर डालते हैं निफ्टी की important support और resistance की जो यहां से दिखता है तो निफ्टी का immediate support जो दिख रहा है वो यहां पे है 11,000 का और उसके नीचे का जो level आता है वो 10,900, 10,920 के असपास का बनता है resistance की तरफ अगर नजर डाले तो निफ्टी का next resistance जो यहां खे दिख रहा है वो है 11,100 और 11,150 का